हेलो फ्रेंज मैं हूँ गॉरफ और आप लोगोंने नार्कोस का नाम तो सुनाई होगा नार्कोस नेट्फिक्स की ही एक टीवी सीरीज है जो कि पैबलो एसकोबार नाम के एक स्पैनिश क्रिमिनल की जीवन कता परादा रहते हैं पैबलो एसकोबार था तो एक क्रिमिनल मगर जब समाज के गरीब लोगों पर कोई संकट आती तो पैबलो सबसे पहले मदद लेके हाजर हो जाता था एकदम रॉबिन हुट की तरह लेकिन फ्रेंस पैबलो एसकोबार ही एक अकेला नहीं था जो की शैतान ही नहीं बलकि मसीहा भी था जैपैन में आज भी एक ऐसी ही और्गनाइजेशन का राज है जो खुद को मसीहा बुलाती है लेकिन शायद उनकी असली सच्चाई कुछ और ही हो तो फ्रेंस आज की ये वीडियो जैपैन के एक खातक गैंग यकूजा के बारे में है जिसका कहर सिर्फ जैपैन में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में फैला हुआ है इस दल के रसम रिवाज और इनके जुर्म इतने खातक और डिरावने है कि शायद इसके बाद आप जिपैन में छुट्टी मनाने से पहले भी दो बार सोचेंगे तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंतक ताकि आप भी जान सकें कि आखिर ये यकूजा किस खेत की मुली है यकूजा के सबसे तुछ सामाजिक वर्ग बुराकुमिन में हुआ बुराकुमिन वर्ग के लोगों का समाज में जैसे कोई महत्व या कोई अस्तित्व ही नहीं था इन लोगों को सरकार तक जौब या मदद देने से पीछे हट दी दी और इन लोगों के पास रहने खाने का ठीकाना भी नहीं रहता था इस गरीबी और लाचारी के कारण बुराकुमिन वर्ग के लोगों को चोरी चकारी और गैंबलिंग याने जुआ खेलने का सहारा लेना पड़ा पुराकुमिन वर्ग के दो अंच थे तेकिया और बकूटो तेकिया समूह के लोग चोरी किये हुए समान के स्टॉल्स दिवहारों के समय या मेलों में लगाते थे कुछ देकिया सदस्य उन मेलों में अन्य लोगों के स्टॉल की सुरक्षा भी करते थे और इस काम के लिए उन्हें पैसे मिलते थे दूसरी तरफ बकूटो समूह के लोग वीरान मंदिरों और अन्य बिल्डिंगों में इल्लीगल चुए के अटेक होते और उससे पैसा कमाते धीरे धीरे इन लोगों की तादाद बढ़ने लगी और जैसे जैसे समाज में इनका प्रभाव बढ़ने लगा तो सरकार ने भी इन लोगों को मान्यता देनी शुरू कर दी देखते ही देखते इन लोगों ने अपना एक संगठित और प्रभावशाली गैंग बना लिया जिसको यकूजा के नाम से जाना जाने लगा शुरुवाती दौर में यकूजा के जुर्म छोटे मोटे थे जैसे की चोरी करना, वसूली करना या लोगों को ब्लैक मेल करके उनसे पैसे लेना लेकिन धीरे धीरे उनका जुर्म, उनके बल और उनकी तादाद के साथ बढ़ते चला गया जहां पहले यकूजा सिर्फ छोटे मोटे स्कैम में शामिल रहते थे, येल स्टेट स्कैम जैसे बड़े बड़े जुर्मों में भी शामिल होने लगे, जिससे उनके प्रती लोगों में खौफ भी बढ़ने लगा चिंता की बात तो ये थी कि सरकार भी यकूजा से मिली हुई थी और उनके कारणामों पे रोक लगाने के लिए कुछ नहीं करती थी अकूजा के सदस्या खुद को एक परिवार समझते हैं और इस परिवार में शामिल होने के लिए सदस्यों को कुछ बहुत ही दर्दनाक रसम रिवाजों से गुजरना पड़ता है हर नए सदस्या को कोबून याने बच्चे का टाग मिलता है और उस सदस्या के बॉस को ओयाबून याने आश्रे देने वाला बुला जाता है जब किसी सदस्य का दिक्षा संसकार याने इनीशियेशन होता है तो उसको अपने ओयाबून के साथ बैठ कर एक जपानी मदीरा साकी पीनी होती है हरोयाबून अपने नए कबून को एक मिटी के गलास में बहुत थोड़ी सी साकी सर्फ करता है और अपने खुद के गलास को उपर तक साकी से भरता है क्लास में साकी की अधिक मातरा उसके उचे पद याने पुजेशन का प्रतीक होता है एक बार दोनों साथ में ये साकी पी लेते हैं तो वो कबून अफिशली यकूजा का सदस्य बन जाता है क्योंकि इसमें मशीनों का इस्तमाल नहीं होता, बलकि एक बास की सुई का इस्तमाल होता है, जिसमें इंक लगाके हाथ से टाटू बनाया जाता है. यही नहीं, यकुजा का एक और रिवाज है, कि अगर किसी कुबून ने कुछ ऐसा करा हो, जिससे उसके ओयाबून को परिशानी हुई या फिर उससे कोई गलती हुई हो तो उस कबून को अपनी काणी उंगली काट कर अपने ओयाबून को देनी होती है ये काणी उंगली उनकी माफी की निशानी होती है और अगर इसके बाद उनसे कोई गलती होती है तो उनको अपनी बाकी उंगलिया भी काटनी पड़ेगी हर गलती के लिए एक उंगली इसके कारण यकूजा के सदस्यों को पहचानना काफी आसान है इवन दो सरकार ने उन पर पब्लिक में अपनी टाटूस दिखाने पर रोक लगा रखी है यकूजा अब ज्यादतर वाइट कॉलर क्राइम्स के लिए जाने जाते हैं वे बड़ी-बड़ी कमपनी के स्टॉक खरीते हैं और तब तक खरीते रहते हैं जब तक स्टॉक होल्डर्स की मीटिंग में न बैट पाए और फिर वे बाकी कमपनी के मेंबर्स को धमका कर उनसे अपना काम निकलवाते हैं ये कारिया यकूजा के खास सदस्या सोकईया को सौपा जाता है और जो कमपनी यकूजा के चंगूल में फस जाती है उस कमपनी के उपर वो कलंक उसका पूरा भविश्य बरबाद कर देता है इसके अलावा कई यकूजा के सदस्या अन्य कमपनी के लिए काम करते हैं उनका काम होता है इमारतों को जोर जबर्दस्ती से खाली करवाना ताकि वहाँ पर कंस्ट्रक्शन हो सके यही नहीं जपैन में मेजॉरिटी ट्राफिकिंग के केस के जिम्मेदार भी यकूजा ही होते हैं और इन जुर्मों की शिकार सिर्फ जपानी लड़कियां नहीं बलकि अन्य देश की लड़कियां जैसे युनाइट स्टेश लड़कियां भी बनती है यकूजा के सदस्या दूर देशों से मासूम वखूबसूरत लड़कियों को नौकरी का लालच देकर जपान लिके आते हैं और जब लड़कियों को पता चलता है कि उन्हें किस काम के लिए लाया गया है तो उनके आसपास न पैसे होते हैं और न रहने का ठिकाना जिस वजह से उन्हें अपने यकूजा बॉस के लिए वैश्य बनना पड़ता है लेकिन सबसे ज्यादा पैसा और मुनाफा यकूजा को उनके ड्रग्स के कारोबार से मिलता है हर वो illegal drug चाए वो chemical हो या natural जिसका भी नाम आप जानते हो उनका राष्ट्रिया और अंतराष्ट्रियस तरफर कारोबार यकूजा करता है जपैन में आज यकूजा के चार समूह है यामागूची गुमी, सुमियोशी काए, इनागावा काए और एजुकुतेट्सु काए हर समूह एक समूह नहीं बलकि परिवार की तरह विभार करता है और इन समूहों के भी करते हैं अफ फ्रेंज्स, ये सब सुनने के बाद आप ये सोचते होंगे कि ये लोग आखिर मसीहा कैसे हुए तो वेल, बात ये है कि 2007 में जपैनी सरकार ने यकूजा से तंग आके कई ऐसे कानून लिखे जिससे कि कोई भी यकूजा का सदस्या किसी तरह का कारोबार ना कर सके या फिर किसी कमपनी का हिस्सा ना बन सके और इन कानूनों के कारण यकूजा का साशन काफी हद तक खतम होने लगा अपनी ताकत पर अपनी पकड बनाये रखने के लिए यकूजा ने समाच सेवा करना शुरू कर दिया और 2011 में आए जपैन में सुनामी के समय सरकार से पहले यकूजा ने अपने आदमियों को भेच कर पीड़ित लोगों तक खाना पानी और कपड़े की विवस्था करवाई सिर्फ इतना ही नहीं इन लोगों ने बेघर लोगों के रहने का बंदोबस्त भी किया और यकूजा का कहना है कि वे ये समाद सेवा अपने निनक्यो कोड का पालन करते हुए करते हैं उनका निनक्यो कोड ये कहता है कि एक यकूजा का सदस्यक कभी किसी मुसीबत में पड़े इनसान को तंग नहीं करेगा बलकि उसको हर वो मदद देगा जिससे उसकी परेशानी दूर हो सके जैपैन का हर जुर्म सिर्फ यकूजा के कारण ही होता है बाकी चोर और अप्राधी यकूजा के इलाके में कदम भी नहीं रख सकते क्योंकि पुलिस से ज्यादा उन्हें इस बात का डर होता है कि यकूजा को अगर गुसा आया तो वो उनका पुरा हाल कर देंगे हर वो इन्सान जिसको समाज बेघर याब बॉयकॉट कर देता है वो यकूजा के पास आते हैं जहां उनका जोड़ से स्वागत किया जाता है यकूजा भले ही बड़ी कमपनियों का घाटा करवा देते हैं लेकिन यकूजा के कंस्रक्शन कमपनीज में शामिल होने के कारण ही अज है और यकूजा ने समाच के कम भागयशाली और गरीब लोगों को परेशान नहीं किया बलकि जब भी उन्हें मदद चाहिए होती तो यकूजा सरकार से पहले वहां मौजूद होती वर्ल्ड वार टू के दौरान यकूजा की तादाद 18 लाग पहुँच गई थी लेकिन उसके बाद सरकार द्वारा यकूजा की हरकतों पर बैन लगा दिया गया और अब उनकी तादाद सिर्फ 85,000 पहुँच चुकी है लेकिन यकूजा के खिलाफ इतने कानून होने के बावजूद भी समाज में उनके प्रती उतना ही खौफ और उतनी ही इज़त है जितने की 20 साल पहले थी यकूजा जपैन के अमीरों के लिए गैंस्टर है और नीचे दिये हुए बेल बटन को जरूर दबाईए ताकि आप इस चैनल पर कोई भी वीडियोस मिस ना कर सके थांक्यू फर वाचिंग और जै हिंद